studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत एक बड़ा कदम लेने जा रहा है अपनी देश की सुरक्षा में। जैसा कि आपको पता होगा कि इस समय इजराइल के अंदर जो वॉर चल रहा है तो Iron Dome के बारे में तो काफी चर्चा हुई है, लेकिन भारत भी कुछ वैसा ही और बड़े स्तर पर करने जा रहा है। ये आप खबर देख सकते हो, India's own Iron Dome plan ready to deploy indigenous long range air defence system by 2028-2029, मतलब 2028-29 तक जो लॉन्ग रेंज का एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि भारत के पास अपना खुद का नहीं है। आपने सुना होगा कि रशिया से हम एस फोर हंड्रेड खरीद रहे हैं, लेकिन यहां पर भारत अब उसको खुद बनाएगा। और ये पूरा प्रोजेक्ट है क्या, कौन इसको लीड कर रहा है, ये सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा लेटेस्ट अपडेट के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसमें प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाए, तो हमारे तीन लाइव बैच होते हैं दोस्तों, that is pure English, pure Hindi और इंग्लिश बैच। सबसे कम दाम पर अगर आपको ये बैचेस को एनरोल करना है तो हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाइए और यूज करिए कोड ANKITLIVE। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है और आप इन बैचेस में एनरोल करा पाते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। देखिए, जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि इजराइल हमास वॉर के बीच में यहां पर सबका जो अटेंशन गया था वो था इजराइल का Iron Dome system. इसके बारे में तो I am sure कि आपने कई बार पढ़ा होगा और जब से ये वॉर स्टार्ट हुआ है तो इसकी काफी चर्चा भी हुई है। तो इसमें बेसिकली आपको पता ही है कि मान लीजिए अगर गाजा पट्टी से कोई भी मिसाइल लॉन्च किया जाता है तो यहां पर सबसे पहले रडार सिस्टम होता है जो उस मिसाइल को डिटेक्ट करता है, और साथ ही साथ यहां पर एक कंट्रोल सेंटर होता है जो कि कमांड देता है कि Iron Dome में से ये जो मिसाइल है वो फायर की जाती है ताकि गाजा से आने वाली मिसाइल्स को एयर में ही डिस्ट्रॉय कर दिया जाए और यहां पर इजराइल के लोगों को खतरा ना हो। लेकिन क्या हुआ था, सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को देखा होगा आपने, यहां पर चर्चा यह भी होने लगी कि क्या ये Iron Dome पूरी तरह से सुरक्षा प्रोवाइड कर सकता है, क्योंकि जिस तरीके से सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को हमास ने यहां पर 20 मिनट के अंदर चार पांच हजार मिसाइल्स दागी, इसकी वजह से इजराइल को बहुत नुकसान हुआ। खैर जो भी है, इन सभी ऑड्स के बावजूद भी हम कह सकते हैं कि जो डिफेंस सिस्टम है काफी अच्छे तक काम किया है। और इसी को देखते हुए यहां पर जब Iron Dome की इतनी चर्चा हो ही रही है, इसको लेकर डिबेट हो ही रही है, इसी को देखते हुए कहीं ना कहीं भारत भी अब यहां पर तेजी से स्टेप ले रहा है ताकि भारत के पास खुद का long range air defence system हो। देखो एक्चुअली क्या है ना कि अभी हमारे पास जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो बहुत शॉर्ट रेंज का है। जैसे मैं आपको आगे वीडियो के एंड में बताऊंगा कि यहाँ पर जैसे 25 किलोमीटर हो गया, 15 किलोमीटर हो गया, बस इतने के रेंज के जो मिसाइल्स हैं उनको हम इंटरसेप्ट कर सकते हैं और डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। ये मैं खुद का बता रहा हूं, वैसे तो हमने एस फोर वन हंड्रेड वगैरह लिया हुआ है, लेकिन यहां पर अगर हमारा खुद का बात करें जो कैपेबिलिटी है भारत के पास डेवलप करने की वो अभी काफी कम है। और कहीं ना कहीं यहां पर इसी को देखते हुए भारत सरकार जो प्रोजेक्ट स्टार्ट की है इसका नाम है, इसको ध्यान रखिएगा, दैट इज प्रोजेक्ट कुशा। और इसका मेन मकसद यही है कि भारत के पास एक रोबस्ट, मतलब कि भारत का जो ऊपर एयर स्पेस होता है उसको पूरी तरह से सुरक्षा प्रोवाइड की जाए, चाहे वो पाकिस्तान हो उधर से हो या फिर चाइना से, कहीं से भी अगर कोई मिसाइल आता है तो ये भारत के जमीन पर लैंड करने से पहले ही उसको आसमान में ही डिस्ट्रॉय किया जाए। और मैं आपको बता दूं, ये जो प्रोजेक्ट कुशा है इसको लीड किया जा रहा है basically defence research and development organisation, जिसको आप डीआरडीओ के नाम से जानते हैं। और बताया जा रहा है कि इसका जो पूरा डिप्लॉयमेंट है वो दो हज़ार अट्ठाईस और दो हज़ार उनतीस तक हो जाएगा, जो अभी लेटेस्ट यहां पर मीडिया में खबर जो है बताई गई है। खैर, यहां पर अब थोड़ा सा हम देखते हैं इस एल आर एस ए एम के बारे में। एल आर एस ए एम का मतलब यह हुआ long range surface to air missile. तो आपको ध्यान रखना है, ये जो प्रोजेक्ट कुशा है, आपको मान लीजिए एग्जाम में आ गया कि ये किस आ, मिसाइल से बिलोंग मतलब आ, रिलेट करता है, तो यहां पर ये शॉर्ट रेंज नहीं होगा, ये लॉन्ग रेंज होगा। साथ ही साथ मान लो अगर एयर टू एयर मिसाइल आया तो वो भी गलत हो जाएगा, क्योंकि हम सरफेस टू एयर मिसाइल की बात कर रहे हैं, क्योंकि भारत के सरफेस से इस मिसाइल को लॉन्च किया जा रहा है ताकि एयर में ही आने वाले मिसाइल्स को डिस्ट्रॉय किया जाए, इसीलिए इसको सरफेस टू एयर मिसाइल। और लॉन्ग रेंज, जब हम लॉन्ग रेंज की बात करते हैं तो बेसिकली तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ किलोमीटर की हम बात कर रहे हैं। और ये बेसिकली उसी तरह से काम करेगा जैसे Iron Dome हो गया। मतलब कि यहां पर बताया ये जा रहा है कि अगर कोई मान लो पड़ोसी देश से, मान लो पाकिस्तान हो गया, वहां से कोई फाइटर जेट हमारे एयर स्पेस में एंटर करता है, या फिर कोई ड्रोन एंटर करता है, कोई क्रूज मिसाइल एंटर करता है, कोई प्रिसीशन गाइडेड म्यूनिशंस एंटर करता है, तो उन सभी चीजों को, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मिसाइल्स को, चाहे फाइटर जेट हो, कुछ भी हो, अगर वो भारत के एयर स्पेस में एंटर करता है और भारत को उसे खतरा है, तो यहां पर हमारा जो सिस्टम है वो एक्टिव हो जाए और उसको हवा में ही डिस्ट्रॉय कर दे। और ये जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि इसका जो ऑपरेशनल रेंज अभी के लिए बताया जा रहा है वो लगभग साढ़े तीन सौ किलोमीटर के आसपास होने वाला है। अब इसकी कैपेबिलिटीज कैसी है, देखो ये वर्क तो जैसा मैंने आपको बताया Iron Dome जैसा करता है, लेकिन इसकी कैपेबिलिटीज मैं आपको बता दूं, जैसे रशिया का एस फोर हंड्रेड ट्रियम्फ हो गया, कुछ वैसा ही कैपेबिलिटी आपको ये भारत के द्वारा बनाया जा रहा long range surface to air missile उसमें भी देखने को मिलेगा। यहां पर बताया जा रहा है कि सिस्टम के अंदर भी लॉन्ग रेंज सर्वेलेंस सिस्टम लगाया जाएगा, फायर कंट्रोल रडार्स होंगे इसके अंदर, और साथ ही साथ यहां पर इंटरसेप्टर मिसाइल्स होगा ताकि बाहर से कोई भी अगर प्रोजेक्टाइल भारत में एंटर करे तो हमारा जो मिसाइल्स है वो एक्टिव हो जाए। और यहां पर भी क्या है ना कि अलग अलग यहां पर रेंज इसको दी जाएगी, जैसे डेढ़ सौ किलोमीटर की रेंज हो गई, ढाई सौ किलोमीटर, साढ़े तीन सौ किलोमीटर, वो अलग अलग तरीके से यहां पर काम करेगा। फिर इसके साथ साथ इसकी कैपेबिलिटी में यह भी बताया जा रहा है कि जो सबसे इंप्रेसिव है ये long range surface to air missile जो भारत बना रहा है वो ये है सिंगल शॉट किल प्रोबेबिलिटी। मतलब कि यहां पर अगर कोई मिसाइल भारत के अंदर आया या फिर कोई फाइटर जेट आया तो कितनी प्रोबेबिलिटी है कि हमारा ये जो सिस्टम है उस पर्टिकुलर प्रोजेक्टाइल को डिस्ट्रॉय कर दे। तो यहां पर बताया जा रहा है कि जो जो सक्सेस रेट है फॉर सिंगल मिसाइल लॉन्चेस, अगर मान लो कोई सिंगल मिसाइल लॉन्च किया जाता है तो उसका सक्सेस रेट 80% से ज्यादा होगा। और मान लो अचानक से बहुत सारे मिसाइल्स लॉन्च किए जाते हैं तो वहां पर सक्सेस रेट बढ़ने की जो है वो बढ़ जाती है और 90% से ज्यादा वहां पर सक्सेस रेट देखने को मिलेगा। तो एक्चुअली में अगर भारत 90% से ज्यादा सक्सेस रेट पा लेता है इस पूरे डिफेंस सिस्टम में, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी कैपेबिलिटी होगी और दुनिया में बहुत चुनिंदा ही ऐसे देश हैं जिनके पास खुद की अपने पास टेक्नोलॉजी है इस तरह की कैपेबिलिटी की। और ये याद रखिएगा, मैं लॉन्ग रेंज की बात कर रहा हूं। अब लॉन्ग रेंज में क्या है कि मान लो अगर कोई फाइटर जेट आता है, कोई कोई मान लो एफ सिक्सटीन हो गया, फिर कोई भी फाइटर जेट हो गया, वो भारत के एयर स्पेस में आता है, तो ये कैपेबिलिटी यहां पर होगा कि 250 किलोमीटर की रेंज में हम उसको आइडेंटिफाई करें और उसको यहां पर डिस्ट्रॉय कर दें। फिर इसके अलावा यहां पर जो बड़े बड़े और एयरक्राफ्ट होते हैं, जैसे आपने अवाक सिस्टम के बारे में सुना होगा, airborne warning and control system, कुछ इस तरह का होता है। बेसिकली इसके अंदर रडार लगाया जाता है और ये हवा में आपका चलता रहता है, मतलब ये फाइटर जेट ही होता है एक तरह से, लेकिन उसके ऊपर रडार फिट कर दिया जाता है ताकि वो निगरानी कर सके, तो उसको भी डिस्ट्रॉय करने की क्षमता हमारे पास आएगी। फिर इसके अलावा जो मिड एयर रिफ्यूलर्स होते हैं, बड़े बड़े फाइटर जेट्स होते हैं, तो इस तरह के बड़े जो फाइटर जेट्स हैं वो हम साढ़े तीन सौ किलोमीटर की दूरी तक आइडेंटिफाई कर पाएंगे और उनको डिस्ट्रॉय कर पाएंगे। अब जहां तक इस प्रोजेक्ट कुशा की बात है, मैं आपको बता दूं ये जो प्रोजेक्ट को लेकर फंडिंग है ना, वो करीब 21,700 करोड़ के आसपास बताई जा रही है, जो कि ऑलरेडी सरकार ने अप्रूव कर दिया है और इसी की वजह से यहां पर जो पूरा प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट हो गया है। और जैसा मैंने आपको बताया कि इसको लीड तो किया जाएगा डीआरडीओ के द्वारा, लेकिन ये एक ज्वाइंट एफर्ट होगा भारत के अंदर जो बाकी के प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर डिफेंस इंडस्ट्रीज हैं, जो इक्विपमेंट से रिलेटेड इंडस्ट्रीज हैं, उनको भी इसके अंदर शामिल किया जाएगा और अल्टीमेटली डीआरडीओ इसको लीड करके ये जो पूरा प्रोजेक्ट है इसको कंप्लीट करेगा और 2028-29 तक यहां पर मिसाइल्स को डिप्लॉय करने की पूरी जो जो कोशिशें हैं वो यहां पर डीआरडीओ के द्वारा की जाएगी। खैर, यहां पर आप देख सकते हो जो एक्सपर्ट्स हैं, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनका कहना है कि जो प्रोजेक्ट कुशा है it basically represent significant milestone in India's journey towards Atmanirbhar Bharat. तो बेसिकली ये सारी चीजें क्यों की जा रही हैं? वैसे अगर हम चाहें तो इसको खरीदने को तो हम खरीद भी सकते हैं, अमेरिका से खरीद सकते हैं ये कैपेबिलिटी, हम हम रशिया से ले सकते हैं, लेकिन जरूरी है कि कब हम उसको खुद अपने पास बनाएंगे, हम सिर्फ क्यों उसमें खरीदें और बहुत सारा डॉलर खर्च इसको लेकर करते रहते हैं। तो भारत का जो होम ग्रोन वर्जन होगा ना Iron Dome जैसा, वो कहीं ना कहीं भारत की डिफेंस कैपेबिलिटीज को काफी हद तक बढ़ाएगा। एंड साथ ही साथ जो मैं आपको बोल रहा था कि इसकी जो एबिलिटी है कि दूर तक का डिस्टेंस के भी जो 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 हॉस्टाइल फोर्सेज हैं उनको ये डिस्ट्रॉय कर सकता है। देखिए 300 साढ़े तीन सौ किलोमीटर पहले ही आपको आइडेंटिफाई कर लेना और डिस्ट्रॉय कर लेना ये आसान बात नहीं है। आप 15-20 किलोमीटर दूरी तक तो आप आइडेंटिफाई कर पाओगे और डिस्ट्रॉय भी कर दोगे, लेकिन तीन तीन सौ चार सौ किलोमीटर का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो ये कैपेबिलिटी लाना आसान बात नहीं होगा। अब क्वेश्चन यहां पर अल्टीमेटली यही है कि भारत को इसकी आवश्यकता क्यों है। देखो सिंपल सा रीजन है, जो हमारे पड़ोसी देश हैं, एक तो पाकिस्तान हो गया और स्पेशली चाइना। पाकिस्तान से तो कोई कुछ खास है नहीं अब, क्योंकि वो देश अपने आप से ही लड़ रहा है। लेकिन यहां पर अगर हम चाइना की बात करें, जो एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ये पूरा अगर आप देखोगे ये वाला पूरा लद्दाख के साथ हो गया, चाहे हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, फिर यहां पर सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश हो गया पूरा। इस पूरे बॉर्डर पर अगर आप, आप अगर न्यूज़ देख रहे हो, करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो, तो आपको पता होगा कि चाइना ने यहां पर कई सारे मिसाइल बैटरी सिस्टम डिप्लॉय कर रखे हैं हर जगह। और you never know कल के डेट में क्या सिचुएशन हो जाए, अचानक से चाइना क्या कर दे, वहां से मिसाइल्स लॉन्च कर, करने लग जाए, कुछ भी हो सकता है, राइट, पता नहीं है। जैसे कि गलवान वैली वाला इंसिडेंट हम सब में से किसी को नहीं पता था, ये अचानक से कैसे हो गया, तो चाइना का कुछ भी नहीं पता वो कब क्या कर सके। तो इसी की वजह से हम उस समय एक्शन लें रादर देन that हम अपना जो रिसोर्सेज हैं वो इस तरह से यहां पर खर्च करें ताकि हमारे पास पहले से कैपेबिलिटी आ जाए कि कल के डेट में चाइना कुछ भी करने की कोशिश करता है, अगर बॉर्डर में भेजने की कोशिश करता है तो हमारे पास वो कैपेबिलिटी होगी कि हम उसको पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर पाएंगे। और सिर्फ पास से ही नहीं, मैंने आपको बताया यहां पर 300 350 किलोमीटर के दूरी से ही। लेकिन इसके साथ साथ यहां पर कई एक्सपर्ट्स ऐसे हैं जिनका मानना है कि शायद इसको भारत को इतना पैसे खर्च करने की आवश्यकता नहीं है इसके अंदर, यहां पर अब इसके अंदर इन्वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है। जैसे कि अगर आप रिटायर्ड एयर मार्शल अनिल चोपड़ा की बात सुनोगे तो उन्होंने कहा कि उन्होंने अपना पहले वो इसके फेवर में थे, लेकिन बाद में उन्होंने इसका माइंड चेंज कर दिया, कहा कि देखिए आज के डेट में हम हमने ऑलरेडी जो S four hundred missile system है रशिया से, उसको ऑलरेडी हमने यहां पर डिप्लॉय कर दिया है, तो कहीं ना कहीं अब हमें इसकी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसकी आवश्यकता बहुत कम। जैसे कि अगर हम इसराइल की बात करें तो इसराइल का सिचुएशन तो काफी डिफरेंट है। इसराइल में तो लगातार हर समय मिसाइल्स आते ही रहते हैं, चाहे चाहे वो गाजा स्ट्रिप से हो गए, तो इसकी वजह से इसराइल को इसकी लगातार आवश्यकता पड़ती है। लेकिन भारत जैसे देश की अगर हम बात करें तो ऐसा तो है नहीं कि वो डेली बेसिस पर यहां से चाइना से या फिर पाकिस्तान से मिसाइल्स आएगा, तो हमें इतना सारा पैसा शायद खर्च करने की इसके अंदर आवश्यकता ना हो, हम रशिया से या फिर अमेरिका से किसी भी बड़े देश से ये ले सकते हैं। खैर, लेकिन इसके अलावा कई बाकी लोग हैं जिनका कहना है कि नहीं, ये कैपेबिलिटी हमारे पास आएगी तो ये भारत के लिए बड़ी बात होगी। और भारत में अगर आप देखोगे तो हमने already multi layered air defence system जो है उसको डिप्लॉय कर रखा है। जैसे कि मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताता हूं। एक्चुअली क्या है कि आ, हमारे यहां पर जो तीन दैट इज आर्मी, नेवी और एयरफोर्स है, आप सबको पता है। तो आर्मी और नेवी का उनके पास खुद का एयर डिफेंस वेपन तो है ही है, लेकिन अगर हम भारत के एयर स्पेस की सुरक्षा की बात करें तो उसकी जिम्मेदारी इंडियन एयरफोर्स के पास है, इंडियन एयरफोर्स को उसकी सुरक्षा करना है। तो ग्राउंड सिस्टम रेंजेस अगर आप देखोगे इस समय प्रेजेंट में तो इग्ला हो गया, ओसाका उसाक हो गया, एम हो गया, पेचोरा मिसाइल्स हो गए, जिनका रेंज कहीं ना कहीं 15 किलोमीटर के आसपास है। फिर आकाश एरिया डिफेंस सिस्टम जो हमने इंडिजिनियस बनाया है उसका भी रेंज सिर्फ 25 किलोमीटर है। फिर दूसरा भारत ने इसराइल के साथ मिलकर बराक 8, ये medium range surface to air missile है, लेकिन इसका भी रेंज 70-75 किलोमीटर ही है, तो बहुत ज़्यादा नहीं है। लेकिन ये वाला जो मैंने आपको बताया जो प्रोजेक्ट कुशा के तहत हम बना रहे हैं, इसका रेंज बहुत लंबा होने वाला है। तो आपका क्या सोचना है इसको लेकर मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। एंड जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो इस साल international maritime exercise Cutlass Express 2023 ये ऑर्गेनाइज किया गया था कौन से रीजन के अंदर, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया यूपीएससी की अगर आप तैयारी करो, कोई भी बैच लेना चाहते हैं, just use the code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।